Hello everyone, welcome to the Allusion. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे महत्वपूर्ण पक्षी अभयारण्य के बारे में, जिसका ये Part-2 है। इसके पहले Part-1 अपलोड हो चुका है। यदि आप Part-1 को नहीं देखे हैं तो जाकर इस वीडियो को ज़रूर देखें। इन दोनों वीडियो में आपको भारत के सभी इंपॉर्टेंट बर्ड सेंचुरीज़ के बारे में बताया गया है। ऑलमोस्ट छोटे से बड़े सभी बर्ड सेंचुरीज़ को यहाँ पर कवर किया गया है विथ प्रॉपर मैप। तो जाकर इस वीडियो को ज़रूर देखें और Part-2 को भी ध्यान से देखें और इसको याद रखने की कोशिश करें। तो चलते हैं पहले बर्ड सेंचुरीज़ की ओर। पहला जो हम लोगों ने पढ़ा था Part-1, इसमें लास्ट हम लोगों ने पढ़ा था महाराष्ट्र में कितने बर्ड सेंचुरीज़ हैं। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मिजोरम राज्य के बारे में कि मिजोरम राज्य में कितने बर्ड सेंचुरीज हैं। यहाँ पर आपको मुख्य रूप से एक ही पक्षी अभयारण्य देखने को मिलेगा जो कि एक वन्य जीव अभयारण्य के अंतर्गत ही आता है, वो है लैंगेटेंग। लैंगेटेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसी के अंतर्गत बर्ड सेंचुरीज को भी रिजर्व किया गया है। भारत में ऐसे बहुत सारे वन्य जीव अभयारण्य आपको मिलेंगे जिसके अंतर्गत ही बर्ड सेंचुरीज को भी सेपरेट किया गया है। वैसे में एक है लैंगेटेंग वन्य जीव अभयारण्य, यहाँ पर बर्ड सेंचुरीज स्थित है, यहीं पर इसको रिजर्व किया गया है जो कि मिजोरम राज्य में हमारा आता है। मिजोरम राज्य के ये चंफाई जिले में स्थित है जो कि एक बर्ड सेंचुरीज है। और ये जो लैंगेटेंग है, लैंगेटेंग एक पहाड़ी क्षेत्र है, एक पहाड़ है। ये मिजोरम का दूसरा सबसे ऊंचा पहाड़ी है। अब दूसरा सबसे ऊंचा पहाड़ी है तो पहला सबसे ऊंचा पहाड़ी कौन सा है, ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो सबसे ऊंचा जो पहाड़ी है यहाँ पर उसका नाम है फांगपुई। फांगपुई जिसको नील पर्वत भी कहा जाता है, ये यहाँ का पहला आ, सबसे बड़ा पर्वत है। और पर्वत नहीं कहेंगे, पहाड़ी कहेंगे। और जो दूसरा सबसे बड़ा पहाड़ी है ये है लैंगेटेंग। तो लैंगेटेंग में है ये स्थित है। इसको प्रोटेक्ट किया गया था, इसको एक प्रोटेक्ट एरिया घोषित किया गया था 1999 में, जिसको 31 मई 2001 में भारतीय पर्यावरण और वन मंत्रालय के द्वारा एक राष्ट्रीय वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित किया गया। इसको हम लोग देखते हैं मैप में ताकि ये अच्छे से आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो हम लोग आ गए मैप पर। ये है हमारा प्यारा भारत और जाना होगा सेवन सिस्टर की ओर। यहाँ पर है मिजोरम राज्य। मिजोरम राज्य में आपको यहाँ पर मिलेगा नॉर्दर्न साइड में लैंगेटेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहीं पर ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है और बर्ड सेंचुरीज भी लोकेटेड है। तो ये आप याद रखेंगे। देखो मैप देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वैसे ये जो लैंगेटेंग है ये म्यांमार से काफ़ी ज़्यादा सटा हुआ है, मतलब कि ऑलमोस्ट बॉर्डर के ही पास ये स्थित है।
तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पर हम लोग पढ़ नहीं रहे हैं, यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं bird sanctuary. यहाँ पर इतने सारे मार्क को देखकर कंफ्यूज नहीं करना है। जब मैं आपको पढ़ाऊंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में तो ऑलमोस्ट जितने भी सेंचुरीज हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, इनको कवर किया जाएगा। लेकिन हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं बर्ड सेंचुरीज को। तो बर्ड सेंचुरीज में जो मिजोरम राज्य में स्थित है वो एक ही है, लेंगेटेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में। तो ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए। अब अगला हम लोग देखते हैं मिजोरम के बाद तमिलनाडु। तमिलनाडु में आपको 12 ऐसे बर्ड सेंचुरीज मिलेंगे जो कि तमिलनाडु में लोकेटेड है। यहाँ पर 12 का नाम दिया हुआ है। पहला है चित्रांगुडी पक्षी अभयारण्य, दूसरा है काजीरंगकुलम पक्षी अभयारण्य, तीसरा है कथानकुलम पक्षी अभयारण्य, फिर वेदांतंगल पक्षी अभयारण्य, वेल्लोड पक्षी अभयारण्य, वेटांगुडी पक्षी अभयारण्य, कारीविती पक्षी अभयारण्य, करीकिली पक्षी अभयारण्य, पुलिकेट झील पक्षी अभयारण्य, सुचिंद्रम थेरूर पक्षी अभयारण्य, उद्यमार्थदम पक्षी अभयारण्य और लास्ट है हमारा वाडुवुरु पक्षी अभयारण्य। तो यहाँ पर आपको कुल मिलाकर के 12 ऐसे पक्षी अभयारण्य मिलेंगे। यहाँ पर हम लोग इसको एक एक करके पढ़ते हैं। तो पहला जो है यहाँ पर जो आपने देखा, पहला और दूसरा, ये आपस में मिले जुले हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग एक साथ पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चित्रांगुड़ी पक्षी अभयारण्य और काजीरंग पक्षी अभयारण्य, इन दोनों को यहाँ पर प्रोटेक्शन एरिया डिक्लेयर किया गया था 1989 में। 1989 में इसको प्रोटेक्ट एरिया घोषित किया गया था और ये आपस में मिले हैं। तो ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये है तमिलनाडु के रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जो कि आपको मिलेगा मुदुकुलाथुर तालुका में। तो ये आपको याद रखना है कि चित्रांगुड़ी पक्षी अभयारण्य और काजीरंगकुलम जो पक्षी अभयारण्य है ये आपस में एडजस्टेबल है, मतलब कि ये एडजस्ट करता है, दोनों अपने आप में एक साथ सिमट के है। तो इसको जो प्रोटेक्ट किया गया था ये किया गया था 1989 में और इसको बर्ड सेंचुरीज भी घोषित किया गया था 1989 में। तो दोनों डेट एक ही है, जो कि चित्रांगुड़ी और काजीरंगकुलम पक्षी अभयारण्य है, इन दोनों को प्रोटेक्ट एरिया घोषित किया गया था 1989 में। तो ये आपको याद रखना है। मैं यहाँ पर एक और चीज़ बता दूं, ये जो दोनों पक्षी अभयारण्य है यहाँ पर बबूल के पेड़, बबूल के जो पेड़ होते हैं जो कि एक कांटेदार पेड़ होता है, ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पाए जाते हैं। इसकी प्रचुरता यहाँ पर बहुत ज़्यादा है।
अगला है कथानकुलम पक्षी अभयारण्य। ये आपको मिलेगा तिरुनेलवेली से करीब 38 किलोमीटर दूर। तिरुनेलवेली एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि तमिलनाडु में है और ये डिस्ट्रिक्ट मेन डिस्ट्रिक्ट जो है, जो मेन तिरुनेलवेली शहर जो है, इससे आपको 38 किलोमीटर दूरी पर ये मिलेगा। इसको संरक्षित एरिया घोषित किया गया था 1994 में। ये साउथ इंडिया का सबसे बड़ा प्रजनन क्षेत्र है उन सभी पक्षियों के लिए जो जल में रहते हैं, जो वाटर बर्ड हैं, उन सभी पक्षियों का ये प्रजनन क्षेत्र है, वो भी साउथ इंडिया का सबसे बड़ा। तो ये आप याद रखेंगे। साथ ही साथ यहाँ से एक नदी भी बहती है जिसका नाम है थामीराब रानी। तो थामीराब रानी जो नदी है, ये वेस्टर्न घाट से ये नदी निकलती है और ये जाकर मिलती है बंगाल की खाड़ी में, ये जाकर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं वेदांगल पक्षी अभयारण्य के बारे में। वेदांगल पक्षी अभयारण्य जो है ये आपका लोकेटेड है तमिलनाडु के चेंगलपट्टू डिस्ट्रिक्ट में। चेंगलपट्टू जिले में ये आपका लोकेटेड है जो कि मदुराम ताकाम तालुका में स्थित है। ये आपका तमिलनाडु में ही है और इसको एक प्रोटेक्ट एरिया घोषित किया गया था 1936 में। मुख्य रूप से जो वेदांगल पक्षी अभयारण्य है, जो बर्ड सेंचुरीज है, ये मुख्य रूप से आपको तमिलनाडु के नॉर्दर्न साइड में मिलेगा। नेक्स्ट है वेल्लोड पक्षी अभयारण्य। ये करीब 80 हेक्टेयर का एक एरिया है जिसको प्रोटेक्ट किया गया है। ये लोकेटेड है एरोड डिस्ट्रिक्ट में जो कि तमिलनाडु में ही है और इसको बर्ड सेंचुरीज घोषित किया गया था 1996 में। इसके बाद आता है वेटांगुड़ी पक्षी अभयारण्य। इसको डिक्लेयर किया गया था, मतलब इसको पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था 1977 में, जो आपको मिलेगा शिवगंगा डिस्ट्रिक्ट में। तो ये शिवगंगा डिस्ट्रिक्ट में जो है ये ये लोकेटेड है तिरुपट्टूर के समीप। तो तिरुपट्टूर के समीप ही ये शिवगंगा डिस्ट्रिक्ट में ही लोकेटेड है वेतांगुड़ी पक्षी अभयारण्य। नेक्स्ट देखते हैं करीवीती पक्षी अभयारण्य, करीवीती बर्ड सेंचुरी। ये करीब साढ़े चार स्क्वायर किलोमीटर का एक प्रोटेक्ट एरिया है जो कि आपको मिलेगा अरियालूर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि तमिलनाडु का ही एक जिला है। और, और यहाँ पर एक फ्रेश वाटर लेक है जो कि आपको तंजावुर से करीब 25 किलोमीटर दूरी पर मिलेगा, जिसको तमिलनाडु सरकार के द्वारा ही अप्रूवल दिया गया था 1999 में। और ये जो फ्रेश वाटर लेक है जिसका नाम है पुलामबड़ी, ये एक कैनाल से निर्मित होता है, मतलब एक कैनाल है जिसके कारण ये लेक बनता है और इसी को एक बर्ड सेंचुरी घोषित किया गया है तमिलनाडु सरकार के द्वारा। अब बात आता है इस कैनाल पर, ये कैनाल आखिर किस नदी से निकली है या फिर इसका सोर्स क्या है। देखो, इसका सोर्स है कावेरी रिवर, ठीक है, इसका सोर्स है कावेरी रिवर। कावेरी रिवर से ही इस कैनाल को, जो कि एक इरिगेशन कैनाल है जिसको सिंचाई के लिए बनाया गया था, तो इसी से एक लेक बनता है जिसका नाम है पुलामबड़ी। यहीं पर ये bird sanctuary स्थित है, जो कि एक बहुत छोटा सा बर्ड सेंचुरीज है और इसको घोषित किया गया था बर्ड सेंचुरीज 1999 में। नेक्स्ट है करिकिली पक्षी अभयारण्य, करिकिली बर्ड सेंचुरीज। ये आपको मिलेगा कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट में और ये करीब कांचीपुरम से 75 किलोमीटर दूरी पर है। नेक्स्ट आपका है पुलिकेट झील पक्षी अभयारण्य, पुलिकेट लेक बर्ड सेंचुरीज। ये सेंचुरी जो bird sanctuary है ये आपको मिलेगा नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट और आंध्र प्रदेश में। मतलब ये दोनों में अपना एरिया शेयर करता है, जो कि करीब साढ़े सात सौ स्क्वायर किलोमीटर का एक एरिया है, जो कि आपको मिलेगा नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट और आंध्र प्रदेश दोनों में। अब नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट और आंध्र प्रदेश, इसका मतलब देखो नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट वैसे है तमिलनाडु में, लेकिन इसका कुछ भाग आंध्र प्रदेश में आता है। इसका मतलब ये है कि ये तमिलनाडु के नॉर्दर्न साइड पर ये स्थित है, लेकिन इसका कुछ भाग नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में आता है। मैं बता दूं ये जो नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट है ये आंध्र प्रदेश में है। यहीं पर आपको मिलेगा इसरो। इसरो मतलब जहाँ से सैटेलाइट वगैरह लॉन्च होता है, जो कि हमारा लॉन्च पैड है, जिसको हम लोग कहते हैं सतीश धवन स्पेस सेंटर, या फिर आ, जो भी इसरो का हेडक्वार्टर है, ये यहीं पर स्थित है। तो इसको हम लोग देखते हैं मैप में, ताकि ये चीज़ आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो ये है हमारा प्यारा भारत और आपको जाना होगा नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में। ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु के नॉर्दर्न साइड में जहाँ पर चेन्नई है, यहीं पर आपको ऊपर में मिलेगा ये पुलिकट लेक। पुलिकट लेक वैसे आप ये जो बॉर्डर देख रहे हो, ये जो ब्लैक डॉट वाला बॉर्डर है, इसके ऊपर में है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश यहाँ पर आता है और नीचे है तमिलनाडु। लेकिन ये जो bird sanctuary की बात की जा रही है, ये bird sanctuary यहाँ पर लोकेटेड है, लेकिन इसका जो कुछ एरिया है ये आंध्र प्रदेश में भी आता है। इसलिए ये जो पुलिकेट झील पक्षी अभयारण्य है, ये अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है दोनों राज्य के साथ। और ये जो पुलिकेट लेक है, यहीं पर आपको मिलेगा श्रीहरिकोटा, जहाँ पर आपको मिलेगा इसरो का हेडक्वार्टर और सतीश धवन स्पेस सेंटर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इसरो। आ, तो ये चीज़ मैं अभी पढ़ा नहीं रहा हूँ, तो इसके बारे में हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो हम लोग आते हैं अपने टॉपिक पर वापस। नेक्स्ट आता है उद्यामार्थदम पक्षी अभयारण्य। ये पक्षी अभयारण्य करीब 0.45 स्क्वायर किलोमीटर में ये फैला हुआ है, जो कि एक प्रोटेक्ट एरिया है, जिसको एक पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था 1999 में।
अब हम लोग पढ़ते हैं उत्तर प्रदेश का, क्योंकि तमिलनाडु में जितने भी इंपॉर्टेंट पक्षी अभयारण्य थे इसको हम लोगों ने देखा। अब उत्तर प्रदेश में कितने हैं? पहला है बखीरा अभयारण्य। बखीरा पक्षी अभयारण्य जो है ये आपको मिलेगा संत कबीर नगर डिस्ट्रिक्ट में। ये आपको लोकेटेड मिलेगा संत कबीर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि ईस्टर्न उत्तर प्रदेश का एक जिला है। ये एक नेचुरल फ्लड प्लेन वेटलैंड भी है, मतलब कि ये एक दलदली एरिया है। यहाँ पर नदियों के कारण काफ़ी ज़्यादा बाढ़ आ जाती है हर एक साल। तो यहाँ पर ये जो एरिया है ये सबसे बड़ा नेचुरल फ्लड प्लेन वेटलैंड है, जो कि एक पक्षी अभयारण्य है, बखीरा पक्षी अभयारण्य, जिसको पक्षी अभयारण्य बनाया गया था 1980 में। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर आपको मिलेगा लाख बहोसी पक्षी अभयारण्य। लाख बहोसी bird sanctuary जो है ये स्प्रेड है, मतलब बटा हुआ है दो झीलों में। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्प्रेडेड ओवर टू झील्स। ये एक झील में स्थित है और ये आपको मिलेगा दो विलेज में, मतलब दो गांवों के बीच में एक लेक है, जो कि विलेज का नाम है लाख और दूसरा विलेज का नाम है भोसी। तो इसी दोनों गांव के नाम पर इस पक्षी अभयारण्य का नाम रखा गया है लाख भोसी पक्षी अभयारण्य। ये कन्नौज डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इसके बाद आता है नवाबगंज पक्षी अभयारण्य, Nawabganj bird sanctuary. Nawabganj bird sanctuary जो है ये पहले नवाबगंज bird sanctuary के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2015 के बाद इसको चंद्रशेखर आज़ाद bird sanctuary के नाम से बुलाया जाने लगा। ये आपको मिलेगा उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में। उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में ये आपको लोकेटेड मिलेगा, जो कि कानपुर और लखनऊ हाईवे के पास में ही स्थित है। इसको bird sanctuary डिक्लेयर किया गया था 9 सितंबर 2019 में, लेकिन इसका नाम पहले ही चेंज कर दिया गया था, इसको शहीद चंद्रशेखर आज़ाद पक्षी अभयारण्य। तो ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं पटना पक्षी अभयारण्य। तो पटना पक्षी अभयारण्य जो है, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं करना है, ये वो पटना नहीं है जो बिहार की राजधानी पटना है। ये पटना आपका स्थित है उत्तर प्रदेश में। यहाँ पर एक bird sanctuary है जिसको नाम दिया गया है पटना पक्षी अभयारण्य। तो ये आपको पक्षी अभयारण्य मिलेगा एटा जिले में। यहाँ पर एक आपको मिलेगा लेंटिक झील। ये जो लेंटिक झील है ये भी यहाँ पर शामिल है इस पक्षी अभयारण्य के अंतर्गत, जिसको दर्जा दिया गया था 1991 में, जो कि उत्तर प्रदेश का एक bird sanctuary है।
नेक्स्ट है सामन अभयारण्य। ये आपका लोकेटेड है मणिपुरी डिस्ट्रिक्ट में, जो कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का एक जिला है, जिसको पक्षी अभयारण्य बनाया गया था 1999 में और इसको रामसर साइट डिक्लेयर किया गया था 2019 में। तो जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं वो मैं आपको साथ में बता रहा हूँ। इसके बाद आता है समसपुर पक्षी अभयारण्य। समसपुर पक्षी अभयारण्य आपको मिलेगा सैलोन में। सैलोन रायबरेली डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आता है, जो कि उत्तर प्रदेश का ही एक पार्ट है और इसको एक पक्षी अभयारण्य का दर्जा दिया गया था 1987 में। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है सैंडी पक्षी अभयारण्य। सैंडी पक्षी अभयारण्य जो है ये आपको मिलेगा हरदोई डिस्ट्रिक्ट में और यहाँ पर इसको एक और नाम से जाना जाता है सैंडी पक्षी अभयारण्य को, वो नाम है धार झील। तो धार झील को ही सैंडी पक्षी अभयारण्य के नाम से जाना जाता है। वे परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं कि सैंडी पक्षी अभयारण्य को और किस नाम से जाना जाता है। बेसिकली यूपीपीसीएससी और जो भी यूपीएसआई का जो एग्ज़ाम होता है इसमें ये काफ़ी ज़्यादा सवाल देखा जाता है। तो आप इसको याद रखेंगे कि सैंडी पक्षी अभयारण्य जो है इसका दूसरा नाम है धार झील, जो कि एक एंशियंट नेम है और इसको पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था 1990 में। नेक्स्ट है चिंतामणिकार पक्षी अभयारण्य। इसको डिक्लेयर किया गया था 1982 में। इसके बारे में ज़्यादा कुछ यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये पक्षी अभयारण्य आपको मिलेगा वेस्ट बंगाल में। ये वेस्ट बंगाल का ही हम लोग पढ़ रहे हैं, यहाँ पर हेडलाइन देना भूल गया है तो वो आपको मैं यहीं पर बता देता हूँ कि ये जो है ये है वेस्ट बंगाल में, जो कि चिंतामणि कार bird sanctuary है। ये आपको मिलेगा कलकत्ता में और कलकत्ता में ये आपको मिलेगा सदन कलकत्ता में। तो सदन कलकत्ता में यह कायल आर बगान के भी नाम से जाना जाता है, जो कि चिंतामणिकार पक्षी अभयारण्य है। इसके बाद आता है रायगंज वन्य जीव अभयारण्य। देखिए ये भी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसके अंतर्गत bird sanctuary को संरक्षित किया गया है, मतलब कि एक प्रोटेक्टेड एरिया घोषित किया गया है। ये आपको मिलेगा रायगंज के नज़दीक में उत्तर दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जो कि एक जिला है वेस्ट बंगाल का, यहीं पर ये लोकेटेड है और इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित किया गया था 1985 में। ये वैसे भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके वो स्टूडेंट जो कि वेस्ट बंगाल में एग्ज़ाम देते हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट बनने के लिए वो एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनके लिए ये bird sanctuary बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग देखते हैं कुछ मैप। ये देखो, ये जो मैप है ना, ये आपको एक प्रॉपर क्लियरिटी देगा जो कि माइग्रेट बर्ड आते हैं अलग-अलग देशों से। आप देख सकते हैं कि ये है सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया से बहुत सारे बर्ड माइग्रेट करते हैं जिसका ये पाथ है जो कि यहाँ पर प्रॉपर दिया हुआ है। आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पर आकर ज्वाइन कर लें और व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सबसे नीचे आपको मिलेगा, तो आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इवन इसको ही नहीं, पूरे पीडीएफ को यहाँ पर आप आके डाउनलोड कर सकते हैं, तो आप आकर उसको ज्वाइन जरूर कर लें। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching the Allusion.